असलाम लेकुम, वीवर्स में हूँ आपके साथ सहर हुसेन पराचा और आज हम आए हैं डॉक्टर रियाज एहमत की क्लेनिक पर और आज हम इंसे पूछेंगे हेल्थ के हवाले से और अपनी मालूमात और आपकी मालूमात में कुछ इजाफा गरेंगे तो आएए चलते हैं ड और अन्ट्रेंड स्टाफ जो है वो रखा जाता है जिनको सिखलाई करके और कम पैसों पे उनको जॉब दे दी जाते हैं यह इंसान की जिन्दगी को खत्रे में डालने वाली बात नहीं बिल्कुल है क्योंकि यह अन्ट्रेंड होते हैं उन्हें वहीं सिखाया जाता है जो स्टाफ है उसे अपना कार्ड अपने साथ रखना चाहिए जिसमें मेंशन हो के वो डॉक्टर है यह स्टाफ है अगर स्टाफ वेल ट्रेंड होगा तो वो डेफिनेटली वो इन चीजों को प्रॉपर्ली देखेगा बिल्कुल वेल ट्रेंड होगा उसके पाद डिपलोम और अगर स्टाफ है एक्सपायरी है या नहीं है लोग स्टीतियों आजकल पच्चों के निदर हुम धिख रहे हैं बड़ों के इंदर भी देख रहे हैं कि ही पैटा के मुख्तलिफ अमराज बुखार in उसकी क्या वजूहत है ते क्के जो बच्छेapa पैदा हो रहे हैं उसमें तकरीबन 42-46% बच्चे ऐसे हैं जो उनकी माईं जो हैं उनकी खुराक सही नहीं है और वो वक्त से पहले पैदा हो जाते हैं उनकी बच्ट-साइब से हैं सेवङ्टास समय और उसके बास लिवमारियां चल रहे हैं जो सीजनली है यानी मौसमी बिमारियां उसके हावाले से डॉक्ट साब क्या कहेंगे और उसका कोई घरेलू टोटका या कोई नुसका अगर डॉक्ट साब हमें तज्वीश कर दें गरेलू टोटके जो हैं वो तो वो इस्तवाल करके ही आते हैं जिन से खातरखा फाइदा नहीं होता तो मैडिसन औरली दी जाए और पहली सीडी की दवाएं जो हैं उनको तरजी दी जाए यक्तम हाई शीडी के बाली दवाएं ना दी जाए उनके साइट इफेक्ट ज्यादा ओ देखें गॉर्मनेट हॉस्पिटल में ज्यादा फशेलिटीज मिलनी चाहिए गॉवर्मेंट को उसके पर ज्यादा तवज्जों देनी चाहि कि एक दिन उन्होंने रखा होता है जो गॉवर्मेंट के मतलब फ्री पेशेंट देखने होते हैं उसमें कंसल्टेंट्स अवेलेबल ही नहीं होते हैं और आम दिनों में जाना पड़ता है तो पंदरह सौ से लेकर धाई अजार रुपए लेते हैं में ऐसा है कि अगर कोई डॉक्टर किराए पे जगा लेकर वहां अंदर बैठता है तो बास हॉस्पिटल जो हैं जबरदस्ती उसको निकाल देते हैं रेंट कंट्रोलर के पास नहीं जाते और केसिज चलते रहते हैं चलते रहते हैं बंदे मर जाते हैं केस नहीं मरता मेरे साथ खुद ये हुआ है जिसका मैंने चीफ जस्टिस साब को बाकैदा लिखा है कि मैंने नदीम मेडिकल सेंटर में जगा लेकर ये अपना क्लिनिक खोला लेकिन दो साल के बाद उन्होंने अंदर गार्ड बिठा दी अंदर से ताले लगा दी कोई रेंट कंट्रोलर क पास नहीं गया, एक लाक रुपया भी मेरा उनके पास अभी तक है, डिपॉजट बाकैदा मैं किराया दे रहा हूं और कोर्ट में जमा भी करा रहा हूं, डिफाल्टर भी नहीं हूं, लेकिन उसके बावजूद लोर कोर्ट में हमें इनसाफ नहीं मिल रहा, तारीख पे त तारीख पे तारीख मेन रही है. इतने साल हो गए आपको यह क्लिनिक चलाते हुए हूं? यह क्लिनिक पर मुझे तो सिर्फ दो साल ही हुए हैं, लेकिन एक लेनिक काफी पूराना है, तकरीबान पंदराब भी साल है. एंबूलेंस वाले जो हैं वह खरीदों-फॉट करते ह उनके बाहर खड़े रहते हैं जब अंदर से मरीज आता है कि यहाँ बेड खाली नहीं है तो अक्सर तो डॉक्टर जो है उनकी मिली भगत होती है जो वहाँ काम करते हैं एमरजेंसी में तो वो बाहर भीज़ देते हैं या वो बता देते हैं पता कि आफना आदमी को मिलें दूसरी बात यह है कि एमबुलेस वाला जो है उनको बेनाफ उसका के वो अपने पसंदीदा हॉस्पिटल में ले जाता है कि यहां आपके पैसे भी कम होंगे तवज्जो भी आपको मिलेगी तो वहां वो हॉस्पिटल में जाके मरीज को बेज नियुक्त है तो 10,000 रुपए ले लिया वो सिर्फ वो मरीज को खरीगते हैं तो उसके बिल के अंदर कितने एडिशन करते होंगे तो वो उसी मरीज के बिल में ही एडिशन करके वो निकालते है वैसे अपनी जेब से तो देते नहीं है अगर वेंड का पैशंट है तो कम से क 10-20 दिन तो रहेगा इसी यू में उसका बिल लाकों में बनेगा अभी चीफ जसर साब ने बारां हॉस्पिटल्स पर उन्होंने जाके सरदिनिश की है कि भी यह लाकों रुपया वो ले रहे हैं एक महीने का 40 लाक रुपया का पेपर में आया है कि उसका एक बंदे का बिल था तो एक लाक रुपया से ज्यादा तो वो ले रहे हैं दिन का जी वीवर्स आपने देखा किस तरीके से डॉक्टर साब ने हमें वो बातें बताई जो शायद आज तक हमारे इल्म में नहीं थी इस प्रोग्राम को करने का में मकसद हमारा इस सिर्फ इतना साथा कि अवाम बाशाओर हो जाए जब हम किसी क्लेनिक में जाते हैं तो हमें पता होना चाहिए कि ये डॉक्टर डॉक्टर है या नहीं है इसी के साथ अपनी मेजबान सहर हुसेन पराचा को अजाज़त दीजिए फिर किसी नेक्स्ट शो में आपसे मुलाकात होगी अल्ला हाफिस